नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में बताऊंगा आपको कि किन किन लोगों को एफ्रेश नहीं लेनी चाहिए। दोस्तों, जो एफ्रेश ड्रिंक होती है वो मतलब हर व्यक्ति नहीं ले सकता इसको, उसके भी कुछ कारण है, वो मैं इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। दोस्तों, एफ्रेश के अंदर कैफीन होता है जो कि दोस्तों आपके शरीर के लिए मतलब सही मात्रा में ले तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती, यदि आप ज़्यादा लेते हैं, हद से ज़्यादा लेते हैं तो दोस्तों कुछ परेशानी हो सकती है। और यदि आप किन दवाइयों के साथ ले रहे हैं इसको, ये भी डिपेंड करता है कि यदि आप कोई दवाइयाँ ले रहे हैं तो भी डिपेंड करता है। मैं सारा इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। उससे पहले बता दूँ दोस्तों कि afresh energy drink आपके अंदर से मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करती है। इसके अलावा दोस्तों आप में एनर्जी लाता है और साथ ही आपके जो चर्बी है, जिद्दी चर्बी, उसको मतलब घटाता है दोस्तों ये। और दोस्तों ये आप में मतलब आप एनर्जेटिक महसूस करेंगे इसको पीते ही, और आपको नींद भी नहीं आएगी जल्दी। तो दोस्तों इसके बहुत ज़्यादा बेनिफिट है वैसे तो, लेकिन दोस्तों कुछ condition में आपको नहीं लेनी होती है, वो मैं बताता हूँ। दोस्तों जिन लोगों को मतलब ड्राइनेस रहती है, बहुत ज़्यादा ड्राइनेस रहती है, बालों में ड्राइनेस हो सकती है, स्किन में ड्राइनेस आ सकती है, हाथों में ड्राइनेस आ सकती है, जिन लोगों को बहुत ज़्यादा ड्राइनेस रहती है वो फ्रेश का यूज़ ना करें दोस्तों। और जिनको डैंड्रफ भी रहता है वो भी ना करें दोस्तों, क्योंकि ड्राइनेस और बढ़ा सकता है उस चीज़ को। तो फर्स्ट पॉइंट ये है। सेकंड दोस्तों, जो लोग मतलब इसको लेते ही जिनको बेचैनी सा, घबराहट सा मन हो जाए, वो लोग इसको नहीं ले दोस्तों। थर्ड दोस्तों, जो लोग लेते ही उनको वॉमिटिंग सा मन करे और दोस्तों एकदम सूट नहीं करे अजीब से। फोर्थ दोस्तों, यदि आप इसको ले रहे हो और घबराहट सी हो रही है, पसीना सा आ रहा है, या फिर दोस्तों आप में मतलब बेचैनी सी हो गई, तो वो लोग भी न लें। इसके बाद दोस्तों इसको लेने के बाद जैसे हार्ट रेट भी आपकी बढ़ गई, या फिर दोस्तों एकदम अजीब सा लग रहा है जैसे कि घबराहट हो रही है बहुत ज़्यादा, तो वो लोग भी न लें। इसके अलावा दोस्तों इसको प्रेग्नेंट महिला भी नहीं ले, जो प्रेगनेंसी में है वो नहीं ले। इसके अलावा ब्रेस्ट फीडिंग, जो महिलाएं मतलब अपना उनका बच्चा साल भर से ऊपर हो जाए वो महिलाएं लें। और दोस्तों जो मतलब शेक और फार्मूला वन शेक और प्रोटीन पाउडर ले रहे हैं तो उसकी condition अलग है और एफ्रेश की अलग है दोस्तों, क्योंकि एफ्रेश में कैफीन है, ग्रीन टी है, और दोस्तों इसमें कुछ इंग्रेडिएंट ऐसे हैं जो कि मतलब प्रेग्नेंट महिलाओं को एक टाइम के बाद दिया जाता है दोस्तों, उसको आप या फ्रेश बाद में भी ले सकते हैं, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा दोस्तों जो afresh energy drink होती है ये आपके जिद्दी फैट को घटाता है, जो कि मान लीजिए आपके पेट में मतलब जिद्दी फैट हो गया है बहुत ज़्यादा और आप रेगुलर ले रहे हैं, मतलब एक्सरसाइज भी कर रहे हैं लेकिन आपका फैट घट नहीं रहा, तो आप एक्सरसाइज के साथ साथ एफ्रेश भी ले सकते हैं, जिससे क्या है दोस्तों आपका फैट घटेगा। और दोस्तों ये आपके स्किन पर भी ग्लो लाता है afresh energy drink. लेकिन दोस्तों जो लोग मतलब इसको रात में लेते हैं, रात को सोते समय, तो ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि दोस्तों ये आपकी नींद आने, इससे ऐसी भी हो सकता है कि आपको नींद ना आए, तो इसको शाम तक ही लिया जा सकता है।
और दोस्तों इनको इस afresh energy drink को 18 साल से नीचे जो बच्चे हैं वो न ले, उससे ऊपर हैं वो ही लेवें, क्योंकि दोस्तों ये कैफीन है जो छोटे बच्चों के लिए नहीं है और इसको जो एडल्ट होते हैं 18 साल से ऊपर वो ही इसका उपयोग करें तो ज़्यादा अच्छा रहता है दोस्तों। इसके अलावा यदि आपको फिर भी लेना है तो एक बार आप कोच से कंडीशन बता सकते हैं अपने बच्चे की जो भी condition है कि भाई क्या क्या प्रॉब्लम्स है, उसके अकॉर्डिंग आप इसको ले सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा मैं बता दूं दोस्तों, afresh energy drink जो होती है वो आपको लेने का तरीका ये होता है कि एक तो सुबह लेना होता है, एक आपको दोपहर के समय लेना होता है और एक आप शाम के समय ले सकते हैं। यदि इन तीनों टाइम लेते हैं तो दोस्तों आपको फ़ायदा होगा और ये एकदम सेफ़ है यदि आप तीन टाइम लेते हैं तो। और यदि आप ज़्यादा लेते हैं इसको तो दोस्तों आपको ये नुकसान भी कर सकती है। तो दोस्तों इस चीज़ का आप ध्यान रखें। बाकी दोस्तों आप जब भी एफ्रेश को मंगाएं तो आप हर्बल लाइफ की जो ओरिजिनल वेबसाइट होती है वहाँ से ही मंगाएं, क्योंकि दोस्तों जो और वेबसाइट होती है वहाँ से डुप्लीकेट आने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, तो उससे साइड इफ़ेक्ट और भी हो सकते हैं आपको। तो इसलिए आप ओरिजिनल वेबसाइट से मंगाएं और उससे आपको बिल्कुल फ़ायदा होगा। और दोस्तों ये आपको कोच की देखरेख में करें, ऐसे नहीं कि आप खुद ही स्टार्ट कर लें या फिर आप वीडियोस देख रहे हैं तो Comment में पूरा सजेस्ट करें, या फिर मुझसे ले रहे हैं, मुझसे आप सजेस्ट करना चाहते हैं तो मेरे नंबर दिए होते हैं डिस्क्रिप्शन में, वहाँ मुझसे सजेस्ट कर सकते हैं, तो मैं आपको पूरी तरीके से बता सकता हूँ। वैसे तो दोस्तों इसका कोई ऐसा साइड इफेक्ट नहीं है दोस्तों, लेकिन कुछ condition में बदल जाता है। जैसे कि मान लीजिए आप कोई दवाइयाँ ले रहे हैं, कोई दवाइयाँ ले रहे हैं और उसके साथ ले रहे हैं, तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है कि जो आपस में मैच नहीं करती, तो उस चीज़ का भी ध्यान रखें दोस्तों। और कभी भी कोई भी चीज़ आपको चालू करनी है वेट लॉस का या कोई भी आप प्रोडक्ट स्टार्ट करना चाहते हो, पूरी उसकी जानकारी लेवें और या फिर अपने कोच से पूछें उसके बाद ही। और इसके अलावा अपनी बीमारी को भी बताएं, यदि कोई बीमारी की आपको इलाज चल रहा है तो तभी आप इसका उपयोग करें तो आपको ज़्यादा अच्छे रिजल्ट होंगे और साइड इफेक्ट भी नहीं होगा दोस्तों। और दोस्तों कुछ भी पूछना हो तो मुझे Comment कर सकते हैं। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और मैं इस चैनल पे ऐसी हर्बल लाइफ से रिलेटेड डेली वीडियोस बनाता हूं जो आपके डाउट दूर करता हूं, इसलिए चैनल को Subscribe करके बेल आइकन दबाएं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।